आज मैं आपको एक American Action Thriller फिल्म जॉन विक के बारे में बताऊंगा। अपनी पत्नी हेलिन को एक लाइलाज बीमारी से खोने के बाद जॉन विक को डेजी नाम का एक बीगल पिल्ला मिलता है जिसे हेलिन ने मरने से पहले भेजने की विवस्था की थी ताकि वो उसको दुख से निपटने में मदद कर सके। जॉन के घर में घुसकर उसे बेहोश कर देते हैं और डेजी को मारकर उसकी कार चोरी कर लेते हैं। योसफ कार की identification number बदलने के लिए उसे एक गराज में ले जाता है। गराज का मालिक औरेलियो कार को पहचानते हुए और ये जानते हुए कि ये किस से चुराया गया है। योसफ को घूसा मारता है और उसे गराज से बाहर निकाल देता है। जॉन औरेलियो से मिलने जाता है जो बताता है कि योसिफ न्यूयॉक शहर में रूसी माफिया के प्रमुख विगो तारासेव का बेटा है। जॉन के ये प्रयास विगो को अपनी माफिया की स्थापना करने में महत्वपूर्ण थे। योसिफ को आने वाली प्रलय की चेतावनी देने के बाद विगो जॉन से प्रतिशोध ना लेने के लिए बात करने की कोशिश करता है। लेकिन जॉन बात करने से इनकार कर देता लेकिन जॉन उन सभी को मार देता है और शवों और सबुतों को ठिकाने लगा देता है। ये सुनकर विगो बिल्कुल भी हैरान नहीं है और जॉन के सिर पर दो मिलियन डॉलर का इनाम रखता है। और व्यक्तिगत रूप से जॉन के उस्ताद माकस को जॉन को मारने का कॉंट्रेक्ट देता है जिसे वो स्वीकार कर लेता है। जॉन न्यू यॉक कॉंटिनेंटल होटल से सहायता मांगता है जो विशेश रूप से आपराधिक अंडवल्ट को ही अपनी सेवाय प्रस्तुत करते हैं और अपने परिसर में किसी भी हत्या की अनुमती नहीं देता है। जॉन को मारने के लिए इस नियम को तोड़ने के एचुक लोगों के लिए विगो ने इनाम को दोगुना कर दिया। पारने के लिए उसके कमरे में घुस जाती है। लेकिन अंत में पकड़ा जाता है। योसफ को आत्मसमरपन करने की जॉन की मांगो को नजर अंदाज करते हुए विगो जॉन को ये सोचने के लिए ताना मारता है कि वो अपने पुराने जीवन को पीछे छोड़ने में सक्षम नहीं हुआ। इससे पहले वो जॉन को मारते, माकस फिर से हस्तक्षेप करता है और जॉन खुद को मुक्ट कर लेता है और किरल को मौत के घाट उतार कर जॉन विगो को धमका कि योसफ का पता लगाता है। परकिंस को पता चलता है कि जॉन और माकस संपर्क में है और वो इस बात की सुचना विगो को देती है जो माकस को टॉचर कर उसको मरवा देता है। चाकू निकालता है लेकिन जॉन खुद को उस चाकू से मार लेता है। विगो को निहथा कर जॉन उससे घायल कर देता है और मरने के लिए छोड़ देता है।